Hello students, I am Adarsh Tiwari and welcome to Step Up Academy. तो आज के इस वीडियो में हम क्या जानने वाले हैं, तो आप जानते हैं कि class 10 Mathematics का जो चैप्टर नंबर 1 था उसको पूरी तरीके से हमने खत्म कर दिया है और अब हम स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर नंबर 2 जिसका नाम है polynomials. तो भाई इस वीडियो में आप जानेंगे कि हम उस चैप्टर में क्या क्या कैसे कैसे करने वाले हैं। यह है उस चैप्टर का चैप्टर ओवरव्यू, ठीक है। तो चलो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे। तो भाई हम क्या पढ़ेंगे, तो हम पढ़ेंगे डेफिनेशन। डेफिनेशन से हम स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले देखेंगे कि पॉलिनोमियल क्या होता है, ठीक है, कैसे हम उसको डिफाइन करते हैं, कैसे हम एक्सप्रेशंस को समझते हैं, कैसे हम टर्म्स को समझते हैं, ये सारी चीजें सबसे पहले हम ध्यान देंगे। उसके बाद कहां पर आएंगे, तो उसके बाद जब डेफिनेशन हम पढ़ लेंगे तो उसके बाद भाई टाइप्स ऑफ पॉलिनोमियल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है और बहुत लोग यहां पर कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसके बाद हम पढ़ेंगे types of polynomial. Types of polynomial भाई दो तरीके से होते हैं, वो सारी चीजें हम वहां पर डिस्कस करेंगे, कौन-कौन से वेज हैं, उनको कैसे हम समझ सकते हैं। Then हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो देन हम पढ़ने वाले हैं geometrical representation of polynomials. Graphically हम कैसे किसी पॉलिनोमियल को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्या होता है जब वो एक्स एक्सिस को टच करता है और वाई एक्सिस को टच करता है, तो, तो ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन में। अब रिप्रेजेंटेशन जब पढ़ेंगे तो यहीं पर हम एक्सरसाइज 1.2 जो है, एक्सरसाइज 2.1 जो है वो भी हम यहां पर खत्म कर लेंगे, ठीक है। तो जो पॉलिनोमियल की 2.1 एक्सरसाइज है बहुत ही जरा सी सड़ी सी एक्सरसाइज है, उसको भी हम यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन के साथ ही सब कुछ समझ लेंगे, सब कुछ खत्म कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हमको साथ में ही पढ़ना होता है क्या, जीरोस ऑफ अ पॉलिनोमियल। और मैं हल्का सा वहां पर यह भी एक्सप्लेन कर दूंगा कि वैल्यू ऑफ अ पॉलिनोमियल क्या होता है। आपको मालूम ही है क्लास नाइन्थ में जब आप पॉलिनोमियल पढ़ के आए तो जीरोस ऑफ अ पॉलिनोमियल और वैल्यू ऑफ अ पॉलिनोमियल को भी आप लोगों ने अच्छे से समझा हुआ है, लेकिन फिर भी वहां पर मैं सारी चीजें समझा दूंगा क्योंकि इसके बाद इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आने वाला है। क्योंकि आप लोग जानते हो कि नई जो NCERT की बुक है उसमें आधे ज्यादा पॉलिनोमियल चैप्टर तो हटा दिया गया है। डिवीजन एल्गोरिदम जो कि काफी अच्छा एक टॉपिक हुआ करता था, लेंदी भी था, लेकिन हाँ अच्छा था, कर लेते आगे भी काम आता, तो भाई उसको हटा दिया गया है। तो अब जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो यही है, कौन सा, तो ये है भाई relationship between zeros and coefficients of polynomials. तो हम ये पढ़ेंगे इसके बाद। और हाँ, इसमें भाई डेरिवेशन भी करेंगे, पूरा सब कुछ मैं डिराइव करके आपको बताऊंगा कैसे आप क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल के जीरोस और कोफिशिएंट्स के बीच में रिलेशनशिप ला सकते हो, कैसे आप क्यूबिक, अ, अ, पॉलिनोमियल के बीच में जो जीरोस और कोफिशिएंट्स हैं उनके बीच में रिलेशनशिप लेकर आ सकते हो, ठीक है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, तो एक्सरसाइज 2.2 को खत्म करेंगे।
इनके बीच में सारे एग्जाम्पल्स भी करते जाएंगे, कोई टेंशन की बात नहीं है। देन आप जानते हो कि हम क्या-क्या करते हैं। जब चैप्टर पूरा खत्म हो जाएगा, सारे कॉन्सेप्ट्स हमारे पास आ जाएंगे, सारे तरीके के क्वेश्चंस भी हम कर चुके होंगे, तब मौका होगा लेवल को अप करने का। तो हम जो जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होते हैं from books like R D Sharma and R S Agarwal, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बुक्स हैं क्लास टेंथ में, उनको सॉल्व करेंगे। तो यहां पर क्या करेंगे हम, तो यहां पर हम करेंगे most important questions from RD और RS। भाई दोनों में एक ही तरीके के क्वेश्चंस होते हैं, बिल्कुल भी ये बोलना गलत होता है कि RD ले लो या RS ले लो। RD में कुछ ज़्यादा क्वेश्चंस मिल सकते हैं आपको, लेकिन जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं वो दोनों ही बुक्स में कवर होते हैं, ठीक है। एंड उसके बाद भी चीज़ें खत्म नहीं हुई हैं यहाँ पर, ठीक है। तो आपके लिए बोनस कंटेंट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है आजकल, आपको मालूम ही है कि भैया दुनिया में MCQs, assertion, reason, case based questions के भी बहुत सारे तरीके के क्वेश्चंस आने लगे हैं, ठीक है। तो अब यहां पर हम क्या लेकर आएंगे, इसी चैप्टर के सारे MCQs, assertion and reason based questions and case based questions. तो ये सब कुछ हम पढ़ाएंगे इस एक चैप्टर का आपको, और ये है आपका सिलेबस ओवरव्यू, इस चैप्टर का ओवरव्यू, ठीक है, चैप्टर के सिलेबस का ओवरव्यू। ये सारी चीजें हम पढ़ने वाले हैं। तो ये आप समझ सकते हो कि इसके बाद इस चैप्टर का जो भी क्वेश्चन आपको मिलेगा वो आप बहुत आसानी से कर सकते हो, अगर ये पूरे के पूरे आपने जो चैप्टर की वीडियो सीरीज है हमारी वो देखी तो, ठीक है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, क्योंकि हम क्या करने वाले हैं, तो हम इसके बाद चैप्टर को स्टार्ट करने वाले हैं। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि हम कैसे अपनी प्रिपरेशन को बहुत ही स्ट्रांग बनाते जा रहे हैं, ठीक है। तो शुरुआत से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद आपका, और ऐसे ही बने रहें, जुड़े रहें हमारे साथ। अगर अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कर दें इसको, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शेयर करें इसको अपने सारे फ्रेंड्स, फैमिली एंड रिलेटिव के साथ। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जहां पर स्टार्ट करेंगे अब चैप्टर नंबर 2 polynomials. तब तक के लिए bye bye, keep studying and take care.